हेलो फ्रेंड्स, जय माता दी। कैसे हैं आप सब दोस्तों? 30 दिसंबर को साल की आखिरी एकादशी तिथि और पौष माह के कृष्ण पक्ष की एकादशी तिथि है, सफला एकादशी के नाम से जानी जाती है। और इस दिन भगवान विष्णु का विधि व्रत व्रत करने से, पूजन करने से भगवान विष्णु का आशीर्वाद प्राप्त होता है। और इस एकादशी के देव श्रीमन नारायण है। जैसे नागों में शेषनाग, पक्षियों में गरुड़, ग्रहों में चंद्रमा और यज्ञों में अश्वमेघ व देवों में श्रीहरि श्रेष्ठ हैं। व्रतों में एकादशी व्रत सर्वश्रेष्ठ माना जाता है। इस दिन श्रीमन नारायण के निमित्त मनुष्य को अगरबत्ती हुआ, नारियल हुआ, सुपारी, आंवला, अनार, लौंग, ये सभी चीज़ें अर्पित करके रात्रि में दीप दान करना चाहिए, जागरण करना चाहिए। इस प्रकार से दिन भर ओम नमो भगवते वासुदेवाय का जप करते हुए जो भी मनुष्य इस दिन को व्यतीत करता है, उसके जीवन की सारी कठिनाइयाँ दूर होती है, सारा दुर्भाग्य दूर होता है और कहा जाता है बिल्कुल सौभाग्य आपका प्रबल हो जाता है। जो भी मनुष्य इस दिन श्रद्धापूर्वक पूर्ण विश्वास के साथ भगवान विष्णु का ध्यान करते हैं, पूजन करते हैं, व्रत करते हैं, उपवास करते हैं, दान करते हैं, स्नान करते हैं, उन सभी का भाग्य प्रबल होता है और सफलता मिलती है। जो भी मनुष्य धन की समस्या से काफ़ी परेशान हो जा हो पाते हैं, घर में बिल्कुल उन्नति नहीं आ रही, फिजूल खर्च होता है, पैसे कमाते हैं पर फिजूल खर्च होता है और कई बार व्यापार इतना मंदा हो जाता है कि बिल्कुल भी कमाई नहीं होती, बहुत ज़्यादा परेशान है, तो ऐसे में सफला एकादशी का व्रत अपने आप में सर्वश्रेष्ठ माना जाता है। इस व्रत के विषय में महाराज युधिष्ठिर भी कृष्ण से पूछते हैं, हे जनार्दन, पौष माह के कृष्ण पक्ष की एकादशी का नाम क्या है? इस दिन कौन से देवता का पूजन किया जाता है? इसकी विधि क्या है? कृपा करके मुझे बतलाइए। तब भक्त वत्सल भगवान श्री कृष्ण कहते हैं, हे धर्मराज, मैं तुम्हारे स्नेह के कारण तुमसे कहता हूँ कि एकादशी व्रत के अतिरिक्त मैं अधिक से अधिक दक्षिणा पाने वाले यज्ञ से भी प्रसन्न नहीं होता हूँ। अतः इसे अत्यंत भक्ति और श्रद्धा से युक्त होकर मनुष्य को करना चाहिए। हे राजन, द्वादशी युक्त पौष कृष्ण पक्ष की एकादशी का महात्म्य तुम एकाग्रचित्त होकर के सुनो। इस एकादशी का नाम सफला एकादशी है और इस एकादशी के देवता श्री नारायण हैं और इस व्रत को करना चाहिए। जिस तरह नागों में शेषनाग, पक्षियों में गरुड़, सब ग्रहों में चंद्रमा, यज्ञों में अश्वमेघ और देवताओं में भगवान विष्णु श्रेष्ठ हैं, इसी तरह सब व्रतों में एकादशी का ये खास व्रत श्रेष्ठ माना गया है। और पाँच हजार वर्षों तक तपस्या करने से जो फल मिलता है, उससे भी अधिक फल सफला एकादशी का व्रत करने से मिलता है। हे राजन, अब आप इस ekadashi ki katha सुनिए। चंपावती नगरी में एक महिष्मान नाम का राजा राज्य करता था। उसके चार पुत्र थे। उन सब में लुम्पक नाम वाला बड़ा राजपुत्र महापापी था। वह पापी सदा पर स्त्री और वेश्यागमन करता था। दूसरे बुरे कामों में अपने पिता का धन नष्ट किया करता था। सदैव ही देवता हो, ब्राह्मण हो, वैष्णव हो, उनकी निंदा किया करता था। जब राजा को अपने बड़े पुत्र के ऐसे कुकर्मों का पता चला तो उन्होंने उसे अपने राज्य से निकाल दिया। तब वह विचारने लगा कि अब मैं कहाँ जाऊँ, क्या करूँ। अंत में उसने चोरी करने का निश्चय किया। दिन में वो वन में भटकता रहता और रात में अपने पिता की नगरी में जाकर चोरी करता, प्रजा को तंग करता, उनकी पत्नियों को तंग करता, उन्हें मारने का कुकर्म करता और कुछ समय पश्चात सारी नगरी भयभीत हो गई। वन में रहकर पशु आदि को मारकर खाने लगा। नागरिक हो, राज्य के कर्मचारी हो, उसे पकड़ लेते, किंतु राजा के भय से छोड़ देते। और वन में एक अति प्राचीन विशाल पीपल का वृक्ष था। लोग उसकी भगवान के समान पूजा किया करते थे और इसी विशाल वृक्ष के नीचे वो महापापी लुम्पक रहने लगा। उस वन को लोग देवताओं की क्रीड़ा स्थली मानते थे। और कुछ समय पश्चात पौष माह के कृष्ण पक्ष की दशमी तिथि आई तो वह वस्त्रहीन होने के कारण शीत के चलते सारी रात सो नहीं सका और उसके हाथ पैर अकड़ गए। सूर्योदय होते होते तक वह मूर्छित हो गया और दूसरे दिन एकादशी को मध्याह्न के समय सूर्य की गर्मी पाकर उसकी मूर्छा दूर हुई। गिरता पड़ता भोजन की तलाश में निकला। पशुओं को मारने में समर्थ नहीं था, अतः पेड़ों के नीचे गिरे हुए फल उठाकर वापस उसी पीपल वृक्ष के नीचे आ गया और उस समय तक भगवान सूर्य अस्त हो चुके थे। वृक्ष के नीचे फल रखकर कहने लगा, हे भगवान, अब आपको ही अर्पण है ये फल, आप ही तृप्त हो जाइए। और इस रात्रि को दुख के कारण रात्रि को उसे नींद भी नहीं आई। उसके इस उपवास और जागरण से भगवान अत्यंत प्रसन्न हुए और उसके सारे पाप नष्ट हो गए। दूसरे दिन प्रातः एक अति सुंदर घोड़ा अनेक सुंदर वस्तुओं से सजा हुआ उसके सामने आकर खड़ा हो गया। उसी समय आकाशवाणी हुई, हे राजपुत्र, श्री नारायण की कृपा से तेरे सब पाप नष्ट हो गए हैं, अब तू अपने पिता के पास जाकर राज्य प्राप्त कर। ऐसी वाणी सुनकर वह अत्यंत प्रसन्न हुआ और दिव्य वस्त्र धारण करके भगवान आपकी जय हो, भगवान आपकी जय हो ऐसा कहकर अपने पिता के पास वापस गया। उसके पिता ने प्रसन्न होकर उसे समस्त राज्य का भार सौंप दिया और वन का रास्ता दिया। अब लुम्पक शास्त्र के अनुसार राज्य करने लगा। उसने विवाह किया, उसकी एक सुंदर स्त्री हुई, पुत्र हुआ, सारा कुटुंब भगवान श्रीमन नारायण का परम भक्त हो गया और वृद्ध होने पर वह अपने पुत्र को राज्य का भार सौंपकर वन में तपस्या करने चला गया और अंत समय में बैकुंठ को प्राप्त हुआ। अतः जो भी मनुष्य इस परम पवित्र सफला एकादशी का व्रत करता है उसे अंत में मुक्ति जरूर मिलती है, और जो नहीं करते वे पूंछ और सींगों से रहित पशुओं के समान हैं। इस सफला एकादशी के महात्म्य को पढ़ने से अथवा श्रवण करने मात्र से मनुष्य को अज्ञ-, अश्वमेघ यज्ञ के बराबर फलों की प्राप्ति होती है। तो बोलिए श्री हरि नारायण की जय, विष्णु भगवान की जय।
इस दिन आपको भगवान श्री हरि और माता लक्ष्मी का संयुक्त पूजन करना चाहिए। विशेष मान्यता है कि इस दिन व्रत रखने से मनुष्य को सहस्त्र वर्ष की तपस्या से होने वाले पुण्य के समतुल्य फलों की प्राप्ति होती है और विधि पूर्वक सफला एकादशी का व्रत करने से सभी मनोकामनाएं पूर्ण होती है, सफलता मिलती है। और ये सफला एकादशी का व्रत आपको बता दूं, एकादशी तिथि का प्रारंभ 29 दिसंबर को दोपहर चार बजकर बारह मिनट से हो चुका है और एकादशी तिथि की समाप्ति 30 दिसंबर को दोपहर एक बजकर चालीस मिनट पे होगी। जो लोग भी व्रत करेंगे 30 दिसंबर को व्रत करेंगे, 31 दिसंबर को पारण करेंगे। सात बजकर चौदह मिनट से लेकर सुबह नौ बजकर अट्ठारह मिनट तक पारण का मुहूर्त है और द्वादशी तिथि का समाप्त होने का समय है सुबह दस बजकर उनचालीस मिनट। तो एकादशी के व्रत का संबंध तीन दिन की दिनचर्या से होता है। दशमी की रात्रि से ही सात्विक भोजन करना चाहिए और शाम को भी आप ओम नमो भगवते वासुदेवाय, ओम नमो भगवते वासुदेवाय ऐसा बोलते हुए आपको एक समय हो सके तो भोजन करें, नहीं तो रात्रि में भी सात्विक भोजन करते हुए ब्रह्मचर्य का पालन करते हुए आपको सोना चाहिए। सुबह जल्दी उठना चाहिए, जल्दी उठ करके अपनी हथेलियों के दर्शन करें, धरती माँ को प्रणाम करें और अपने घर के मुख्य द्वार की साफ सफाई पहले करनी चाहिए। घर को अच्छे से पोंछ करके साफ करके आप वहाँ पर रंगोली आदि बना सकते हैं। हल्दी के जल का छिड़काव कीजिए। अपना जो मुख्य द्वार है उसको तोरण से सजाइए, उस पर शुभ चिन्ह हल्दी आदि से बना सकते हैं और रंगोली आदि से सजाना चाहिए। इस प्रकार आप करने के बाद फिर आप स्नान कीजिए। अगर आप गंगा आदि नदियों में स्नान कर सकते हैं तो तीर्थों में जल से स्नान कीजिए और नहीं तो घर में ही गंगा जल डाल के या हल्दी डाल करके जल से आपको स्नान करना चाहिए। स्नान करने के बाद आपको धुले हुए शुद्ध वस्त्र, स्वच्छ वस्त्र धारण करने चाहिए। गंदे वस्त्र नहीं धारण करें और नीले काले वस्त्र ना धारण करें। पीले, सफ़ेद, सुंदर हल्के रंग के वस्त्र, आसमानी ये कलर के वस्त्र आप धारण कर सकते हैं। और इसके बाद अपने पूजा स्थल की आपको सफाई करनी चाहिए और पूजा स्थल की साफ सफाई करने के बाद आपको एक लोटा जल सूर्य देव को अर्पित करना चाहिए। दोस्तों, बहुत ही खूबसूरत एकादशी है, अगहन माह की एकादशी है, तो सूर्य पूजा का इस महीने में बहुत विशेष महत्व आता है। तो सूर्य देव के लोटे में आप चाहे तो एक चुटकी हल्दी या कुमकुम डाल के उनको अर्पित करें। ओम सूर्याय नमः, ओम आदित्याय नमः, ओम भास्कराय नमः बोलते हुए, और फिर दक्षिण मुखी हो जाइए। दक्षिण मुखी होकर के आपको एक लोटा जल अपने पितृ को भी देना चाहिए। इसके बाद आप जो लोग भी श्रीमन नारायण का पूजन करना चाहते हैं वो संकल्प करें, व्रत का संकल्प करें कि आज मैं श्री नारायण के व्रत को करूंगा और किसी भी दुराचारी आदि से बात नहीं करूंगा, कोई पाप कर्म नहीं करूंगा। बड़ी शुद्धता से अपने भोजन का व्रत लेते हुए, अपने संयम का व्रत लेते हुए दिन को व्यतीत करूंगा।
ऐसा कहकर आपको श्री नारायण का विधिवत पूजन करना चाहिए। गाय के घी का दीपक कीजिए। मोगरे की अगरबत्ती या चंदन चंदन की अगरबत्ती आपको इस दिन जलानी चाहिए और भगवान श्रीमन नारायण का आपको सबसे पहले दक्षिणावर्ती शंख से अभिषेक करना चाहिए। जिन लोगों के पास विष्णु भगवान की मूर्ति आदि है, दक्षिणावर्ती शंख है, उनको इससे अभिषेक करना चाहिए और इसके बाद में आपको उनको शुद्ध जल से स्नान करके पीले वस्त्र धारण कराने चाहिए। हमेशा बताती हूँ, भगवान विष्णु पीताम्बर धारी है, उनको पीले वस्त्र धारण कराएं। इसके बाद उनको चंदन का तिलक लगाइए, चंदन का इत्र लगा सकते हैं आप, गुलाब का इत्र लगा सकते हैं, मोगरे का इत्र लगा सकते हैं आप भगवान को। इस प्रकार से आप उनका श्रृंगार कीजिए, जनेऊ धारण कराइए और फिर आप भौतिक सुखों की प्राप्ति के लिए श्रीमन नारायण पर आप केले का भोग लगाइए। ध्यान रखना है, ये केले आपको बाद में दान भी करने चाहिए। और जो भी भोग लगाएंगे आप इस दिन लौकी की खीर आदि का भोग लगा सकते हैं, जो भी गाजर का हलवा का भोग लगा सकते हैं और उसमें थोड़ा तुलसी पत्र आपको ज़रूर डालना चाहिए। जो लोग भी फलाहार करेंगे वो लोग गाजर का हलवा नहीं खाएंगे, इस बात का ध्यान रखना है आपको। आप और भी फलाहार, कुट्टू के आटे की पूड़ियाँ आदि हुई, साबूदाने के वड़े आदि हुए, ये बनाकर आप भगवान को भी भोग लगाइए और प्रसाद स्वरूप आप भी ले सकते हैं। और फिर आपको भोग लगाने के बाद हर भोग में तुलसी पत्ता आपको ज़रूर डालना है, इस बात का ध्यान रखना है। और फिर एक माला का जप आपको ओम सत्यनारायणाय सिद्धाय नमः इसका जप करना है और थोड़े से जीरा चढ़ाना है। एक चम्मच जीरा आप या तो एक कटोरी में थोड़ा सा जीरा ले लीजिए, एक चम्मच जितना बहुत होता है। शुद्ध जीरा हो आपके मसाले के डब्बे से जिसमें जूठ घली हुई हो वो जीरा आपको नहीं लेना चाहिए। फ्रेश अलग से जो जीरा आपने रखा हुआ है वो जीरे से आपको उपाय करना है। और इस जीरा को वहीं रख दीजिए एक कटोरी में और ओम सत्यनारायणाय सिद्धाय नमः, क्या बोलेंगे, ओम सत्यनारायणाय सिद्धाय नमः। जिन लोगों के पास भी लक्ष्मी कौड़ियाँ आदि है, गोमती चक्र आदि है या हत्ता जोड़ी आदि है, वो भी वो भी इसको माता लक्ष्मी के सामने, विष्णु भगवान के सामने स्थापित करके जीरा के साथ आपको जप करना है, इस बात का ध्यान रखिए। वहीं बैठ करके आप चाहें तो गीता जी के श्लोकों का उच्चारण कीजिए, विष्णु सहस्त्र नाम का पाठ कीजिए, शास्त्रों का श्रवण कीजिए। जो लोग भी ज़्यादा कष्ट में हैं उन सबको जीरे का टोटका अपनाना है। ध्यान रखना है, जीरा का ये उपाय करने मात्र से दोस्तों कहा जाता है बुरे से बुरा काम हो, बिगड़ा हुआ से बिगड़ा हुआ काम हो, तुरंत बनने लगता है। और कुछ लोग तो यहाँ तक कहते हैं कि पल में करोड़पति बना देता है। पल में तो करोड़पति हो या ना हो, लेकिन हाँ आपको रास्ता ज़रूर मिल जाता है। हर जगह आपकी प्रॉपर्टी आदि, आपको अगर समस्याएं आ रही है, कोई ज़मीन जायदाद की समस्याएं आ रही है, वो दूर हो जाती है। और कहा जाता है घर से लेकर गोदाम तक सिर्फ पैसे ही पैसे होते हैं। ऑफ कोर्स ये अतिशयोक्ति होती है, लेकिन कहने का अर्थ यही होता है कि आपके धन की जो समस्या है वो दूर होती है, घर में बरकत बनती है और दरिद्रता घर से दूर होती है, कहने का अर्थ यही होता है। और जीरा वैसे देखा जाए तो हमारी रसोई की शान होती है।
और जब हम वास्तु की बात करें दोस्तों, तो जीरा का उपाय करने से आपके घर में शांति आती है, साथ ही साथ पैसों की भरमार भी भयंकर रूप से आती है। कहा जाता है जब बेटी विदा होती है, कितने लोग जानते हैं इस बात को कि तो बेटियों को खोचा में बांधकर जीरा भी दिया जाता है ताकि बेटी के ससुराल में कभी भी धन धान्य की कमी नहीं हो। और दोस्तों साथ साथ में आपको क्या करना है, जब आप विष्णु भगवान पर आप चाहे तो एक चम्मच या एक मुट्ठी जीरा आप ले लीजिए। आपको ये जीरा जप करने के बाद आप चाहें तो इसको एक लाल कपड़े में रख सकते हैं बिछा करके इस जीरे को, या कटोरी में रख लीजिए और बाद में इसके ऊपर आप पांच सिक्के रख लीजिए। अगर चांदी के सिक्के हैं तो चांदी के रख सकते हैं, नहीं अफोर्ड कर सकते तो आप नॉर्मल कॉइन्स जो भी है आपके पास उसको रख लीजिए। और फिर आपको ओम महालक्ष्मी नमः, ओम महालक्ष्मी नमः या फिर ओम श्रीम ह्रीं श्रीम कमले कमलालय प्रसीद प्रसीद श्रीम ह्रीं श्रीम ओम महालक्ष्मी नमः, इस मंत्र की आपको तीन माला का जप करना है। और इसके बाद माता लक्ष्मी का ध्यान करते हुए आपको जो जीरा आपने रखा है कपड़े पर, लाल कपड़े पर, उसको लपेटकर तिजोरी या धन के स्थान पर आपको रख देना है। दोस्तों आप देखेंगे इस छोटे से उपाय से, इस टोटके को करने मात्र से माता लक्ष्मी की कृपा आपके घर परिवार पर हमेशा बनी रहेगी। सफला एकादशी है, हर काम में, हर मनोकामना में आपको सफलता मिलेगी। और जो लोग भी स्टूडेंट्स आदि हैं, आप चाहे तो पुड़िया बना करके लाल कागज में उनके आप स्टडी टेबल आदि पे रख सकते हैं। और ख़ासकर माता की तस्वीर के सामने आप चाहें तो पुड़िया बना करके लाल कपड़े में बांध के इस जीरे को स्थापित करके रखें और अगला जब एकादशी आएगा तब आपको इसका विसर्जन कर देना चाहिए। दोस्तों छोटे-छोटे उपाय है। कहा जाता है, पिछले वीडियो में मैंने हरे धागे का उपाय बताया था, तो आप साथ-साथ में हरे धागे का उपाय भी कर सकते हैं। अगर अभी तक आपने नहीं सुना है तो आप उस वीडियो को जाके सुन लीजिए। और जो लोग किसी कारणवश एकादशी का व्रत नहीं करते हैं उन्हें फिर भी आप कुछ करें ना करें कुछ बातों का ध्यान रखना चाहिए। आपको एक तो भोजन का परहेज इस दिन रखना चाहिए। पहली चीज़ है भोजन। भोजन में आपको एक तो तामसी भोजन नहीं करना है, सात्विक भोजन करना है। जो लोग व्रत करेंगे वो फलाहार करेंगे, कुट्टू के आटे की पूड़ियाँ आदि खा सकते हैं, साबूदाने के बड़े, समा के चावल आदि खा सकते हैं। और जो लोग किसी कारणवश एकादशी व्रत नहीं रख सकते उन्हें कम से कम ये ध्यान रखना है कि चावल का प्रयोग आज के दिन नहीं करना है। अनाज भी खा सकते हैं, सात्विक खाइए, मांस मदिरा मछली आदि का सेवन आपको आज के दिन नहीं करना चाहिए, नॉनवेज आदि का। और सिर्फ आपको भोजन का व्रत नहीं, अपने व्यवहार का भी व्रत रखना चाहिए। किसी को कटु शब्द ना बोलें, किसी से लड़ाई झगड़ा, आपको मारपीट, चोरी, व्यभिचार, ये पराई पुरुष पराई स्त्री को ताकना, ये सब चीज़ें आपको नहीं करना चाहिए। ब्रह्मचर्य का पालन करते हुए आपको ओम नमो भगवते वासुदेवाय, ओम नमो भगवते वासुदेवाय इस, इसका जप करते हुए आपको दिन को व्यतीत करना चाहिए। जो लोग भी तुलसी पत्र है, इस दिन पौधा नहीं तोड़ा जाता, कोई भी पेड़ पत्ती, फूल पत्ती, पौधे आदि नहीं तोड़ने चाहिए। विशेष रूप से तुलसी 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 को तो बिल्कुल नहीं तोड़ना चाहिए। आपको तुलसी भोग में रखने के लिए चाहिए तो एक दिन पुरानी तुलसी आप यूज़ कर सकते हैं धोकर, या गमले में गिरे हुए पत्तों को आपको धो करके यूज़ करना चाहिए। और ध्यान रखना चाहिए इस दिन आपको शेविंग हुआ, आपको हेयर कट हुआ, दाढ़ी बनाना हुआ, स्त्रियां हैं जो हेयर वॉश करती हैं, वो आज के दिन आपको नहीं करना चाहिए। इस प्रकार से दोस्तों छोटे-छोटे उपाय करते हुए बहुत ही खूबसूरत साल की अंतिम एकादशी है और कह, कह, कहा जाता है कि जीरा माला माल करता है, आपको राजा की तरह धनवान बना सकता है, पल में आपको करोड़पति बना सकता है, हर जगह आपकी प्रॉपर्टी हो सकती है और घर से लेकर गोदाम तक सिर्फ पैसे ही पैसे भर जाते हैं। तो करके देखिए दोस्तों, इतना ना भी हो तो कम से कम हमारे चक्का घूमता रहे, हमारी गाड़ी घूमती रहे, इतना भी होता रहे तो इसी, इसी व्रत को करते हुए, इसी प्रण को करते हुए इस एकादशी का व्रत कीजिए। और कुछ करें ना करें, मैंने आपको कथा सुनाई है, उस कथा को आप अपने फ्रेंड्स, फैमिली, मम्मी पापा, भाई बहन, बच्चे, जो लोग भी कठिनाइयों से गुजर रहे हैं और व्रत आदि नहीं भी करते, तो एक कथा कम से कम उनको सुना दीजिए। आप देखिए कैसा पुण्य उनको भी प्राप्त होता है, आपको भी प्राप्त होता है। तो कर लीजिए उपाय दोस्तों। आप सभी को सफला एकादशी की हार्दिक हार्दिक शुभकामनाएं। अब अगली एकादशी सीधे नए साल 2022 में आएगी। तब तक के लिए इतना ही दोस्तों, खिलखिलाते रहे, मुस्कुराते रहे। Take care friends, love you all, जय माता दी। और 2022 का स्वागत करने के लिए तैयारियां कर लीजिए। सभी को मैंने राशिफल सुनाया है, अपने अपने राशिफल को ध्यान से सुनिए और छोटे-छोटे उपाय जो बताए हैं उनको नव वर्ष शुरू होने के पहले ज़रूर करना है। So take care friends, love you all, जय माता दी, बम बम भोलेनाथ की जय, विष्णु भगवान की जय, लक्ष्मी मैया की।